हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का अपने YouTube channel law with twins में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम लोगों ने company law को पूरा का पूरा पढ़ना है। हर यूनिवर्सिटी के लिए ये सेशन बड़ा ही बड़ा ही हेल्पफुल होने वाला है। आपको बता दूं कि ये केवल एक डेमो लेक्चर है, 10 या 11 मिनट में इस सेशन को ख़त्म करूंगा मैं। अगर आपको कंप्लीट company law का लेक्चर चाहिए तो आप हमारे whatsapp नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। इस whatsapp नंबर पे आपको company law का पूरा सेशन मिल जाएगा हमारी एप्लीकेशन के थ्रू। आप हमें whatsapp कर सकते हैं। और ये पेड सेशन है, मैं एडवांस में बता रहा हूँ आपको, ये पेड सेशन है। तो स्टूडेंट्स, अब जनरल सा मैं आपको बता दूं कि हमने पूरे सिलेबस में डिस्कस करना क्या है। जो भी टॉपिक्स मैं बताऊंगा, अगर वो आपकी यूनिवर्सिटी के सिलेबस में है तो डेफिनेटली आपके लिए सेशन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। 4 या 5 घंटे का ये सेशन होगा, पर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का सेशन होगा। अगर आप इससे भी ज़्यादा डीप नॉलेज ले, लेना चाहते हैं company law के लिए, तो आप हमारा रेगुलर सेशन भी ले सकते हैं, वो भी अवेलेबल है, वो भी पेड है, उसकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा है। whatsapp पे मैसेज करके आप उसकी इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हो। आप हमारा रेगुलर सेशन जिसमें डिटेल में बताया गया है डीपली, वो भी ले सकते हैं। तो हम पढ़ेंगे इसमें कंपनी क्या होती है, कंपनी का मीनिंग क्या है, नेचर क्या है कंपनी का, जो कंपनी है वो पार्टनरशिप फर्म से डिफरेंट कैसे होती है, कंपनी के काइंड्स क्या क्या हैं, public company, private company, registered company, incorporated company, बहुत सारे काइंड्स होते हैं कंपनी के। तो वो कंपनीज के काइंड्स क्या क्या हैं, बहुत सारे काइंड्स हैं, वो हम इसमें अच्छे से पढ़ेंगे। इस सेशन में हमने पढ़ना है कंपनी की कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी का क्या मतलब है और कब ये कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी को लिफ्ट कर दिया जाता है, lifting of corporate personality, lifting of corporate veil of the company, veil mean पर्दा। उसके बाद कंपनी बनती कैसे है, इनकॉर्पोरेट कैसे होती है, कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने के लिए प्रमोशन, प्रमोटर्स का क्या रोल है और प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन क्या है, इनके regarding various doctrines like doctrine of ultra vires, doctrine of indoor management, doctrine of constructive notice, ये क्या है, ये हम अच्छे से पढ़ेंगे। इस लेक्चर में, इस सेशन में हम पढ़ेंगे प्रोस्पेक्टस के बारे में, प्रोस्पेक्टस क्या है, उसको फ्रेम करने के गोल्डन रूल क्या है, मिस स्टेटमेंट हो प्रोस्पेक्टस में तो क्या लाइबिलिटी बनती है और किसकी किसकी लाइबिलिटी बनती है, statement in lieu of prospectus क्या है, ये सारा देखेंगे। हम देखेंगे कंपनी की मेंबरशिप क्या होती है, कैसे कोई पर्सन कंपनी का मेंबर बन सकता है, मेंबर और शेयर होल्डर में क्या फ़र्क होता है, कैसे एक पर्सन कंपनी का मेंबर नहीं रहता, कैसे कंपनी की मेंबरशिप सीज हो जाती है, छूट जाती है। हमने अच्छे से पढ़ना है कि शेयर्स क्या होते हैं, शेयर कैपिटल क्या होती है, कितने टाइप की शेयर कैपिटल है, कितने टाइप के शेयर्स होते हैं और शेयर्स के बारे में सारा अच्छे share certificate, share warrant, share holder, debenture holder, ये सारा पढ़ना है हमने। डिवेंचर्स क्या होते हैं, डिवेंचर होल्डर्स कौन होते हैं, डिवेंचर्स की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, डिवेंचर और शेयर्स में फ़र्क क्या है, हम ये भी देखेंगे। हम देखेंगे कि क्या शेयर कैपिटल को रिड्यूस किया जा सकता है कंपनी की, ये सारा कुछ हम इस सेशन में कवर करेंगे। हम सेशन में कवर करेंगे कि डायरेक्टर्स के बारे में सब कुछ, कंपनी की मीटिंग जो होती है, extraordinary meeting, annual general meeting, class meeting, creditors meeting, हम मीटिंग के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे majority rule and minority protection के बारे में। एक लैंडमार्क केस हुआ था फोर्स वर्सेस हारबोटल, उसके बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे विद एक्सेप्शंस। हम देखेंगे कि ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट क्या होता है और कैसे इससे बचा जा सकता है और कैसे कंपनी के ऊपर हम एक्शन ले सकते हैं कोई कंपनी के मेजोरिटी शेयर होल्डर्स ऑपरेशन या मिसमैनेजमेंट करते हैं। हम देखेंगे रिकंस्ट्रक्शन और अमलगामेशन क्या होता है और कंपनी की फिर लास्ट में बाइंडिंग अप कैसे होती है, कंपनी बंद कैसे होती है। और हाँ, बड़ा महत्वपूर्ण topic, national company law tribunal क्या है, national company law appellate tribunal क्या है, इनकी कंपोजिशन क्या है, इनकी पावर्स क्या है। तो ये सारा कुछ इस सेशन में शुरू हम कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कंपनी के मीनिंग और कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स से इसकी बेसिकली कुछ एक टॉपिक शुरू करते हैं एक डेमो के रूप में। तो सबसे पहले कंपनी के मीनिंग से शुरुआत करते हैं, कंपनी होती क्या है। तो स्टूडेंट्स, अगर मैं कंपनी के मीनिंग की बात करूं तो एक तो मैं आपको जनरल मीनिंग बताऊंगा, फिर मैं आपको स्टैट्यूटरी मीनिंग बताऊंगा। मतलब कंपनी जो law है, जो कंपनी एक्ट है, आपको बता दूं आगे बढ़ने से पहले, कंपनी एक्ट पहले 1956 का एक एक्ट था हमारे पास, इसको बाद में अमेंड किया गया और 2013 में हमारे पास एक नया एक्ट आया। तो अभी कंपनी एक्ट 2013 एप्लीकेबल है। तो हम देखेंगे company law के अनुसार कंपनी का मतलब क्या है। तो सबसे पहले मैं जनरली बात करूं तो जो वर्ड कंपनी है वो लेटिन लातीनी भाषा के word companies, C O M P N I S, company से मिलकर बना है। और जो कंपनीज वर्ड है ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक तो कॉम, एक तो पेनिस। कंपनीज, कंपनीज, कम का मतलब, कॉम का मतलब सी ओ एम, कॉम का मतलब होता है बेसिकली टुगेदर, एक साथ। कॉम का मतलब होता है टुगेदर, एक साथ। और पेनिस का मतलब होता है ब्रेड, ब्रेड मतलब कोई टुकड़ा, कुछ खाना। तो पहले पुराने टाइम पर जब लोग इकट्ठा खाना खाते थे तो उनको बोलते थे company. In the ancient time group of person who ate together, जो इकट्ठे खाते, हु एट टुगेदर, जो इकट्ठे खाना खाते थे उसको कंपनी बोला जाता था। और वहीं से कंपनी जो है वो डेवलप हुई। और कंपनी का मतलब है कि जब दो या दो से ज़्यादा लोग आपस में मिलकर कोई बिजनेस शुरू करते हैं या कोई किसी प्रकार की चैरिटी का काम करते हैं, मतलब बोलने का मैं दो बातें बोल रहा हूँ, या तो कोई दो या दो से ज़्यादा लोग सोशल पर्पस के लिए इकट्ठे होते हैं या इकोनॉमिक पर्पस के लिए।
इकोनॉमी पर्पस के लिए इकट्ठे होते हैं या सोशल पर्पस के लिए, तो उसको कंपनी बोला जाता है। कंपनी के लिए जरूरी बिल्कुल नहीं है कि आप इकोनॉमिक पर्पस के लिए कंपनी बनाओगे। बहुत सारी कंपनीज प्रॉफिट के लिए नहीं होती, नॉन प्रॉफिटेबल कंपनीज भी होती हैं। सोशल पर्पस के लिए भी कंपनी आप बना सकते हो। जरूरी बिल्कुल नहीं है कि आपको कंपनी बना के प्रॉफिट ही कमाना है, इकोनॉमी ही आपको ऊपर डेवलप करनी है, आपने फ़ायदा ही देखना है, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं होता। तो मैंने क्या बताया आपको कि जनरली कंपनी वर्ड जो है वो लैटिन वर्ड कंपनी से लिया गया है, जिसका मतलब होता है कॉम का मतलब है टुगेदर एंड पेनिस का मतलब है bread. Therefore in ancient time company mean, company का मतलब क्या होता था? Company was the group of persons who ate together, जो इकट्ठा खाना खाते थे। देयरफॉर कंपनी का मतलब हम जनरली क्या बोल सकते हैं, कंपनी दो या दो से ज़्यादा लोगों का ऐसा समूह है जो किसी सोशल या किसी इकोनॉमिक पर्पस के लिए इकट्ठे होते हैं, या तो बिजनेस करने के लिए या सोसाइटी में सर्व करने के लिए। नॉन प्रॉफिटेबल कंपनीज भी होती हैं। और अगर मैं स्टैट्यूटरी डेफिनेशन की बात करूं तो हमारा जो कंपनीज एक्ट नाइन टू थाउजेंड थर्टीन है, इसका सेक्शन टू सब सेक्शन ट्वेंटी ये क्या बोलता है? ये बोलता है simple, company means company registered under the companies act 2013 और any other company law before this act. Company का मतलब ये है कि जो कंपनी का मतलब ये है कि जो कंपनी एक्ट 2013 या 1956 के अंदर जो रजिस्टर हुई कंपनी, उसको हम कंपनी बोलेंगे। This is the meaning of company. I hope आपको समझ आ गया होगा। अब आगे देखेंगे कि कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, कंपनी की फीचर्स क्या क्या हैं, क्या क्या महत्वपूर्ण फीचर्स हैं कंपनी की। अगर आप कंपनी बनाते हो तो कंपनी की क्या ऐसे ऐसे फीचर्स हैं जो बड़ी महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहली फीचर है सेपरेट लीगल एंटिटी। कंपनी की एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। बात को समझने की कोशिश करना। सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब क्या है कि कंपनी और उसको बनाने वाले लोग, member of company, members of company, they both are separate, they both are different, they both are not same. If I am the member of company then it is it, it doesn't mean that I am a company. Company अलग होती है, उसके बनाने वाले मेंबर अलग होते हैं, दोनों की आपस में सेपरेट लीगल एंटिटी है। कंपनी कुछ गलत करेगी, कंपनी के ऊपर केस किया जा सकता है, मेंबर्स गलत करेंगे, मेंबर्स के ऊपर केस किया जा सकता है। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि कंपनी और मेंबर्स को एक ही माना जाएगा। कंपनीज और कंपनी के जो मेंबर्स हैं दोनों की अपनी सेपरेट लीगल एंटिटी होगी। This is called the first characteristics of the company. Company की पहली विशेषता यही है कि कंपनी की अपनी अलग से सेपरेट लीगल एंटिटी है। कंपनी अलग से पर्सन माना जाता है कानून की नज़रों में। कंपनी को बनाने वाले लोग और कंपनी दोनों सेम कभी भी नहीं माने जाते, दोनों अलग अलग माने जाते हैं। स्टूडेंट्स, आपको इसके रिगार्डिंग बड़े महत्वपूर्ण केस बता देता हूं। इस केस में से क्वेश्चन आता है, ध्यान से केस सुनना है। सोलेमन Versus Solomon versus Salomon company limited, Salomon versus Salomon company limited 1897, 1897। इस केस में क्या हुआ था, ध्यान से मेरी बात सुनना, इस केस के डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है, discuss the the law laid down under Solomon and Solomon versus limited. इस कंपनी, इस केस में कौन सा कानून, कौन सा लॉ लेड डाउन हुआ था, डिस्कस करो, डायरेक्टली क्वेश्चन ऐसा आ जाता है। तो इस केस में क्या हुआ था, एक पर्सन सोलेमन था, एक पर्सन सोलेमन था, इस पर्सन का अपना बिजनेस था बूट का, जूते का बिजनेस था। इसने क्या किया, इसने तीस हजार में अपना बिजनेस जो था किसको बेच दिया, एक कंपनी को। कंपनी का नाम था सोलेमन एंड कंपनी लिमिटेड। ये कंपनी किसने बनाई थी, सोलेमन ने ही बनाई थी। इसने अपने घर के मेंबर्स के साथ मिलकर एक कंपनी बनाई और अपना जो पर्सनल बिजनेस था उसको कंपनी को बेच दिया, और उसके बदले में पैसे नहीं लिए, कंपनी के शेयर्स ले लिए और साथ में दस हजार के डिवेंचर्स भी ले लिए। मैं क्या बोल रहा हूँ, इसने शेयर्स भी लिए, इसने कुछ शेयर अपनी वाइफ को दे दिए, कुछ अपने सन को, दूसरे सन को, और खुद भी शेयर लिए और साथ में खुद डिवेंचर्स भी ले लिए। शेयर्स क्या होते हैं, डिवेंचर्स क्या होते हैं, बाद में पढ़ेंगे। सिंपल से अभी आप ये समझ लीजिए कि कम, कंपनी जो होती है उसके पास जो कैपिटल है उस कैपिटल के छोटे पार्ट्स कर दिए जाते हैं और उनको लोगों को दे दिया जाता है, उनको शेयर्स बोलते हैं। और डिवेंचर्स क्या होते हैं, कंपनी को अगर पैसा चाहिए लोगों से, उधार चाहिए लोगों से, पब्लिक से उधार चाहिए, तो डिवेंचर इशू करती है कंपनी और उधार ले लेती है पैसा लोगों से, इसको डिवेंचर्स बोलते हैं। तो सोलेमन ने क्या किया, अपना बूट का बिजनेस कंपनी में ट्रांसफर कर दिया और जो पैसे थे वो लिए नहीं, उसके शेयर्स ले लिए, डिवेंचर्स ले लिए। कल को जब कंपनी का बंद होने का टाइम आया, बाइंडिंग अप का टाइम आया कंपनी का, तो कंपनी के पास जो एसेट थी, जो कंपनी के पास पैसा था, जो उसके पास एसेट थी, जो उसकी प्रॉपर्टी थी, वो थी छह हजार रुपए के करीब। लेकिन जो कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी थी वो थी सतारह हजार रुपए के करीब। और सतारह हजार में दस हजार तो सोलेमन ने जो डिवेंचर लिए थे वो थे, मतलब सोलेमन एक सिक्योर क्रेडिटर था, सिक्योर क्रेडिटर, सोलेमन एक सिक्योर क्रेडिटर था और दस हजार सोलेमन को जाने थे, बाकी सात हजार बाकी आउटसाइडर्स को जाने थे, छह हजार टोटल पैसे थे। जब सोलेमन जो था उसको प्रेफरेंस दी गई कि सबसे पहले इसको दस हजार दिए जाएंगे, मतलब जो भी पैसा है सबसे पहले इसको जाएगा, बाकी आउटसाइडर बाद में, पहले इसको पैसा जाएगा। क्यों? क्योंकि इसने डिवेंचर्स लिए थे, ये एक सिक्योर क्रेडिटर था। तो बाकी लोगों ने ऑब्जेक्शन कर दिया, ऐसा कैसे हो सकता है भाई, सोलेमन की ही कंपनी है, सोलेमन ने ही कंपनी बनाई है, सोलेमन और कंपनी सेम ही तो है, सोलेमन को पैसे दोगे आप तो हमें कुछ नहीं मिलेगा आउटसाइडर्स को।
तो आप पैसे पहले हमें दो आउटसाइडर्स को, सोलेमन को बाद में, क्योंकि सोलेमन और कंपनी एक ही तो है। लेकिन कोर्ट ने बोला ऐसा नहीं है, यह लॉ ले डाउन हुआ था। कोर्ट ने बोला कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी अलग है, उसके मेंबर्स अलग हैं, दोनों को सेम हम कभी भी नहीं मान सकते, दोनों को सेम हम कभी भी नहीं मान सकते। सोलेमन अलग है, बेशक इसने कंपनी के डिबेंचर्स लिए हैं तो ये सिक्योर डिबेंचर होल्डर है, तो बेशक कंपनी इसी ने बनाई थी, लेकिन ये अलग है और कंपनी अलग है, दोनों के जो है वो सेपरेट लीगल एंटिटी है। तो पहली विशेषता यह है, बड़ी महत्वपूर्ण विशेषता है, पेपर में क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से आ सकता है। दूसरा है हमारा लिमिटेड लाइबिलिटी। तो कंपनी की में लाइबिलिटी कैसे होती है, मेंबर्स की लिमिटेड होती है। देखो स्टूडेंट्स, अगर बात की जाती है पार्टनरशिप फर्म की, जो फर्म बनाते हैं ना, दो या दो हज़ार लोग बिजनेस करने के लिए फर्म बनाते हैं, फर्म में लाइबिलिटी आपकी अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या है कि जो फर्म के पार्टनर्स होंगे उनको आउटसाइडर का डेट पे करने के लिए अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेचनी पड़ सकती है। जो आउटसाइडर्स हैं उनका डेट एक पार्टनर की पर्सनल प्रॉपर्टी से भी रिकवर किया जा सकता है, इतना खतरनाक होता है। क्या होता है खतरनाक? पार्टनरशिप में लाइबिलिटी का होना। लेकिन कंपनी की बात की जाती है, इसमें आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड होगी। और लिमिटेड कितने प्रकार की होगी? दो प्रकार की, या तो होगी लिमिटेड बाय शेयर्स या होगी limited by guarantee. Limited by share और limited by guarantee. Limited by share का मतलब क्या है, ध्यान से समझने की कोशिश करनी है, ये बातें आगे काम आएंगी बहुत ज़्यादा। लिमिटेड बाय शेयर का मतलब क्या है कि मान लो आपने कंपनी से पैसा लिया, आपने कंपनी के शेयर्स लिए हैं सौ रुपए के, तो आपकी लाइबिलिटी केवल सौ रुपया देने की है कंपनी को, सौ से ज़्यादा देने की नहीं। आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड बाय शेयर का मतलब है कि आपने सौ रुपया ही देना है, आपने सौ रुपये के शेयर लिए तो सौ रुपये ही कंपनी को देना है आपने। और मान लो आपने सौ में से दस रुपये कंपनी को दे दिए तो आपकी लाइबिलिटी केवल नब्बे रुपये देने की है अभी। अगर आपने कंपनी को पचास रुपये दे दिए तो आपकी लाइबिलिटी केवल पचास रुपये और देने की है, जितने के आपने शेयर लिए हैं आपकी लाइबिलिटी केवल उतना पैसा पे करने की है, एक्स्ट्रा पैसा पे करने की आपको जरूरत नहीं है। ये होती है लाइबिलिटी लिमिटेड बाय शेयर्स। और वहीं पे बात की जाती है लिमिटेड बाय गारंटी, इसका मतलब क्या होता है कि जितनी गारंटी आप लोगे ना कि मैं गारंटी लेता हूं, मैं इतना पैसा कंपनी को दूंगा, जब कंपनी बंद होगी, जब कंपनी बाइंड अप होगी तो इतना पैसा मैं दूंगा, तो जितनी आप गारंटी लोगे आपको उतना ही पैसा देना पड़ेगा, इससे एक्स्ट्रा पैसा देने की आपको जरूरत नहीं है। पार्टनरशिप फर्म में ऐसा नहीं होता, पूरा का पूरा एक बंदे को सारी सही लाइबिलिटी पे करनी भी पड़ सकती है, लेकिन कंपनी में ऐसा नहीं होता। कंपनी में लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, या तो बाई शेयर्स लिमिटेड होती है या बाई गारंटी लिमिटेड होती है। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। उसके बाद जो तीसरी फीचर है इसकी, वो है परपेचुअल सक्सेशन। परपेचुअल सक्सेशन का मतलब क्या है कि कंपनी की कभी डेथ नहीं होती, कंपनी मरती नहीं है, कंपनी का सक्सेशन परपेचुअल है, कंपनी लगातार आगे चलती रहती है, नए लोग आते हैं, कंपनी के मेंबर बनते हैं, पुराने मर जाते हैं, किसी के मरने से कंपनी कभी नहीं मरती। अगर कंपनी के दस लोग हैं, दस के दस का एक्सीडेंट हो गया, कंपनी कागजों में है, अभी भी रहेगी जब तक इसकी बाइंडिंग अप नहीं हो जाती। कंपनी का सक्सेशन परपेचुअल है, परमानेंट है, कंटिन्यूस है। नए लोग आएंगे, पुराने जाएंगे, मर जाएंगे, नए आ जाएंगे, नए मेंबर बन जाएंगे, कंपनी कभी खत्म नहीं होगी। कंपनी का सक्सेशन परपेचुअल है, ये भी इसकी विशेषता है। कॉमन सील, तो कंपनी की अपनी एक कॉमन सील होती है, कॉमन सील के ऊपर ही कंपनी अपना काम करती है। कंपनी के डायरेक्टर्स कंपनी कॉमन सील के ऊपर सारे काम करते हैं, ये भी एक कंपनी की विशेषता है। यहाँ पे बता दूं, दो हज़ार पंद्रह में अमेंडमेंट आई थी, उस अमेंडमेंट के जरिए बोल दिया गया कि कॉमन सील इतनी जरूरी नहीं है कंपनी के लिए अभी प्रेजेंट टाइम पर। अभी इस टाइम पर कॉमन सील ना भी हो तो भी कंपनी काम कर सकती है अपने हेड लेटर के ऊपर। जो कंपनी का हेड लेटर होगा, कोई कॉमन सील का होना भी जरूरी नहीं है। पर पहले दो हज़ार पंद्रह से पहले कंपनी हर काम कॉमन सील पे करती थी। This is other feature. अगली है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर। दोस्तों लास्ट में जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, हमारे पास हर सब्जेक्ट के रेगुलर सेशन भी होते हैं और रिविजनरी सेशन भी होते हैं। आप हमें हमारे whatsapp नंबर nine eight one six four nine double two seven six पे मैसेज करके आप हमसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं किसी प्रकार की। कभी आपको इस पर रिप्लाई नहीं मिले तो nine eight one six six three four two seven six पे आप मैसेज कर सकते हैं। चाहे आपने labour law का सब्जेक्ट का नोट्स या लेक्चर लेने हो, हम नोट्स भी देते हैं और हम लेक्चर्स भी देते हैं। मैं पेड की बात कर रहा हूँ, कुछ तो यूट्यूब पे फ्री होते हैं, पर हर कुछ हम हर चीज़ यूट्यूब पे फ्री नहीं दे सकते। अगर आप चाहते हैं कि तीन चार घंटे में या पाँच घंटे में आपका पूरा सब्जेक्ट खत्म हो जाए, चाहे वो PROPERTY_LAW का हो, Administrative law का हो, एथिक्स का हो, या वो INTERNATIONAL_LAW का हो, या company law का हो, labour law का हो, या वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ टू का हो, Hindu Law का हो, Muslim law का हो, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट लॉ वन का हो, टू का हो, चाहे Administrative law हो, PROPERTY_LAW हो, कोई भी सेशन हो, आपको उसका रेगुलर भी मिल सकता है। रेगुलर का मतलब क्या है मेरा बोलने से, ये सेशन आपका पंद्रह से बीस आवर्स का सेशन होगा, पंद्रह से बीस लेक्चर्स का सेशन होगा ये वाला, और इसमें आपको डीपली नॉलेज दिया जाएगा सब्जेक्ट के बारे में। और रिविजनरी सेशन का मतलब क्या है मेरा कि रिविजनरी सेशन जो है वो अबाउट चार से छः घंटे के बीच का सेशन होगा। कोई सेशन होगा जो बहुत ही लेंथी है तो साढ़े छः घंटे का बन गया।
जिसमें आपको शॉर्ट शॉर्ट करके सारा सेशन कुछ छः घंटे या चार या पाँच घंटे में कवर किया जाएगा। तो ऐसे अगर सेशंस आपने लेने हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए किसी सब्जेक्ट के ईजी लैंग्वेज में तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ thank you करता हूँ आपका। आपको कोई भी सेशन चाहिए whatsapp करिए। Thank you so much.